Hello friends, welcome to my channel my tiny world Mausami. आज मैं आप सबके साथ Quick and Easy Matar ki Gughni की recipe share करने जा रही हूँ, लेकिन recipe को शेयर करने से पहले मेरी आप सबसे यही रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे channel पर नए आए हैं या फिर आपने अब तक मेरे channel को subscribe ही नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे channel को subscribe करें, साथ ही bell icon को भी प्रेस कर दें जिससे मेरे आने वाले हर एक नए video का नोटिफिकेशन आप सब तक पहुंचता रहे। तो चलिए recipe को स्टार्ट करते हैं। Matar ki Gughni को बनाने के लिए मैंने मटर को रात में ही भिगो दिया था। मैंने मटर को दो से तीन बार सादे पानी में बहुत ही अच्छे से धो लिया है। तो चलिए फटाफट से हम मटर को उबाल लेते हैं। मटर उबालने के लिए मैंने कुकर में मटर और पानी ऐड कर दिया है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा नमक, ऐड करूँगी थोड़ा सा खाने वाला सोडा। सोडा ऐड करने से हमारा मटर जो है ये जल्दी पक जाएगा और बहुत ही अच्छे से गल जाएगा। मैं इसे मीडियम फ्लेम में पाँच से छः सीटी आने तक उबाल लूँगी। तो जब तक मेरा मटर बॉयल हो रहा है तब तक मैं मसाला रेडी कर ले रही हूँ। मैंने यहाँ पे लहसुन, अदरक, हरा मिर्चा और एक मीडियम साइज़ के प्याज का गाढ़ा गाढ़ा सा पेस्ट बना लिया है। तीन मीडियम साइज़ का मैंने टमाटर ले लिया है और टमाटर का भी मैं एक गाढ़ा गाढ़ा सा पेस्ट बना लूँगी। तीन मीडियम साइज़ के प्याज को मैंने बारीक काट लिया है। मैंने जो मसाला का पेस्ट बनाया था उसमें मैं ऐड कर रही हूँ मसाला पाउडर, लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर ऐड करते टाइम हमें ये ध्यान रखना है कि मैंने हरा मिर्चा भी पीसा है, तो इसके अकॉर्डिंग आप जितना भी तीखा पसंद करते हैं मिर्चा ऐड करें। ऐड कर रही हूँ हल्दी पाउडर और साथ ही साथ ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा मीट मसाला पाउडर। तो मसाला मेरा रेडी है। मैंने कढ़ाई में तेल गरम होने के लिए रख दिया है और तेल गरम हो चुका है। तो अब मैं यहाँ पे दो तेज़पत्ता और खड़ा गरम मसाला, लौंग, इलायची, दालचीनी का तड़का लगा रही हूँ। तड़का रेडी है। तो अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ बारीक कटा हुआ प्याज और प्याज को हमें तब तक फ्राई करना है जब तक कि ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। तो प्याज जो है ये गोल्डन ब्राउन हो चुका है। तो अब मैं इसमें सारा मसाला जो मैंने रेडी करके रखा है वो ऐड कर दूँगी और प्याज को और मसालों को हम तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि मसाले का जो कच्चा महक है ये पूरी तरह से ना चला जाए और हमारा जो मसाला है ये तेल ना छोड़ दे। तो हमारा मसाला जो है ये अब तेल छोड़ चुका है। तो अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ टोमेटो प्यूरी और टोमेटो प्यूरी ऐड करने के बाद एक बार फिर से हम सारे मसाले को बहुत ही अच्छे से फ्राई कर लेंगे। सारा मसाला एक बार फिर से फ्राई हो चुका है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे नमक और नमक ऐड करते टाइम हमें ये ध्यान रखना है कि मटर को बॉईल करते टाइम भी हमने उसमें नमक ऐड किया था। एक बार फिर से सारे मसाले को मिला लेंगे। थोड़ा सा मैं इसमें पानी ऐड करूँगी।
और पानी ऐड करके एक बार फिर से मैं मसाले को बहुत ही अच्छे से फ्राई कर लूँगी, क्योंकि हमारा मसाला जितने अच्छे से फ्राई होगा, हमारा घुगनी भी उतना ही टेस्टी होगा। तो मुझे लगता है कि मसाला जो है ये अब बिल्कुल ही रेडी हो चुका है। तो अब हमने जो मटर बॉईल करके रखा है वो हम इसमें ऐड कर देंगे। और मटर ऐड करने के बाद सारे मसाले को और मटर को हम बहुत ही अच्छे से मिला लेंगे। और मिलाने के बाद हम गैस के फ्लेम को बिल्कुल ही लो कर देंगे और इसे पाँच से सात मिनट तक उबलने के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। आप अपने अंदाज से घुगनी में पानी ऐड कीजिएगा जितना आपको गाढ़ा या पतला घुगनी को रखना है। तो जब तक मेरा घुगनी रेडी हो रहा है तब तक मैं घुगनी के साथ खाने के लिए गरम-गरम पूड़ी छान ले रही हूँ। सो फ्रेंड्स, मेरा घुगनी और पूड़ी रेडी हो चुका है। तो आइए अब हम इसे फटाफट से सर्व कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स, मेरा जो रेसिपी है घुगनी और पूड़ी ये बन करके रेडी हो चुका है। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को subscribe कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें जिससे मेरे आने वाले हर एक नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप सब तक पहुंचता रहे। वीडियो अगर अच्छा लगा हो और मेरी मेहनत आपको पसंद आई हो तो वीडियो को एक प्यारा सा लाइक कर दीजिएगा, साथ ही वीडियो को अपने फैमिली मेम्बर्स और फ्रेंड के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। तो मिलते हैं एक नए मज़ेदार डिलीशियस वीडियो के साथ। Till then take care and bye bye.